Hello students, welcome to my YouTube channel. आज हम Parallelogram के बारे में जानेंगे, उसके बारे में कुछ बातें करेंगे कि Parallelogram क्या होता है, कैसे बनता है, कैसे फिगर को हम जो है वो Parallelogram बोलते हैं, उसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, तो उसके बारे में सब कुछ जो है वो जानेंगे। फिर उससे रिलेटेड कुछ उसकी प्रॉपर्टीज पे बेस्ड कुछ जो है वो क्वेश्चन सोल्व करने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि Parallelogram है क्या। Parallelogram जो होता है वो हमारा एक तरह का क्वाड्रिलेटरल होता है। क्वाड्रिलेटरल क्या है? एक ऐसा डायग्राम जिसकी फोर साइड्स हो, उसको हम क्वाड्रिलेटरल बोलेंगे। तो Parallelogram जो है वो हमारे क्वाड्रिलेटरल की एक टाइप है। क्वाड्रिलेटरल क्या है? एक ऐसा फिगर जिसकी कोई भी चार साइड्स हो, उसको हम क्वाड्रिलेटरल बोलेंगे। क्वाड्रिलेटरल की आगे एक टाइप होती है जिसको हम बोलते हैं Parallelogram. Parallelogram कैसा फिगर होता है? Parallelogram एक ऐसा फिगर होता है जिसमें आमने सामने की साइड्स जो होती हैं वो पैरेलल एंड इक्वल होती हैं। अपोजिट साइड्स जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं और इक्वल भी होती हैं। जैसे कि मेरे पास अगर ABCD ये एक फिगर है, तो इसमें AB जो होगी वो पैरेलल होगी DC के, और AD जो होगी वो पैरेलल होगी BC के। पैरेलल लाइंस क्या होती है? पैरेलल लाइंस ऐसी लाइंस होती हैं जो आपस में कभी भी इंटरसेक्ट नहीं करती, आपस में कभी भी मीट नहीं करती। ऐसी दो लाइंस जो कभी भी एक दूसरे को कट नहीं करती, वैसी लाइंस को हम पैरेलल लाइंस बोलते हैं। जैसे कि ये दो लाइंस, ये कभी भी एक दूसरे को कट नहीं करेंगी, आपस में कभी भी नहीं मिलेंगी। जैसे कि ये DC और AB को जितना मर्जी लंबा एक्सटेंड करते चले जाओ, ये आपकी कभी भी आपस में मिलेंगी नहीं। तो ऐसे लाइंस को हम पैरेलल लाइंस बोलते हैं। और Parallelogram की अपोजिट साइड्स जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं। अपोजिट मतलब आमने सामने की, इसके सामने वाली ये दोनों आपस में पैरेलल होंगी और ये दोनों आपस में पैरेलल, ये और ये पैरेलल नहीं है आपस में, इनको हम पैरेलल लाइंस नहीं बोलेंगे। तो पैरेलल लाइंस कौन सी हैं? ये और ये आपस में पैरेलल है, ये और ये आपस में पैरेलल है। तो Parallelogram की सबसे पहली बात तो यही आपको याद रखनी है कि Parallelogram की जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो क्या होती है? वो पैरेलल होती है, उसके साथ साथ वो इक्वल भी होती है। इसके साथ साथ जो AB होगी वो इक्वल टू होगी DC के, और जो हमारा AD होगी वो इक्वल टू होगी हमारे BC के। पहली प्रॉपर्टी तो हमारी यही है कि उसकी आमने सामने की साइड्स जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं और इक्वल होती हैं। अब सेकंड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सेकंड प्रॉपर्टी हमारी एंगल पे बेस्ड है। एंगल्स क्या कहते हैं कि जो Parallelogram होता है उसके अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। अपोजिट का मतलब आमने सामने, ये वाले नहीं, ये वाले साथ में होंगे। इन दोनों एंगल्स को हम एडजेसेंट एंगल बोलेंगे या फिर साथ वाले एंगल्स बोलेंगे। हम यहाँ पे कौन से एंगल्स की बात कर रहे हैं? हम अपोजिट एंगल्स की बात कर रहे हैं, आमने सामने।
तो ए के अपोजिट कौन सा है, ए के अपोजिट एंगल है हमारा सी। तो Parallelogram में अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो सेकंड प्रॉपर्टी क्या है, opposite angles are equal. Parallelogram के अंदर अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ कि angle A is equal to होगा एंगल सी। ये दोनों एंगल्स आपस में इक्वल होंगे क्योंकि ये दोनों आमने सामने हैं। सेम हम ये भी कह सकते हैं कि बी के सामने वाला एंगल कौन सा है, बी के सामने वाला एंगल है डी। तो एंगल बी जो है वो किसके बराबर होगा, एंगल बी जो है वो एंगल डी के बराबर होगा। तो अभी तक हमने क्या दो बातें पढ़ी, पहली कि Parallelogram में आमने सामने की साइड्स जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं और इक्वल भी होती हैं। जैसे ए बी जो है वो पैरेलल है डी सी के और ए बी जो है वो इक्वल भी है डी सी के। सिमिलर हम कहेंगे कि जो ए डी है वो पैरेलल है बी सी के और सेम ए डी जो है वो इक्वल भी है बी सी के। सेकंड हमने ये बोला कि जो Parallelogram होता है उसके ऑपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे ऑपोजिट एंगल कौन से, एंगल ए और एंगल सी जो है वो ऑपोजिट एंगल है। सिमिलर एंगल बी और एंगल डी जो है वो ऑपोजिट एंगल है। तो ऑपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो Parallelogram में हमेशा इक्वल होते हैं। अब आगे थर्ड प्रॉपर्टी की बात करते हैं। थर्ड प्रॉपर्टी ये बोलती है कि जो Parallelogram के एडजेसेंट एंगल्स होते हैं उनका जो सम होता है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। या फिर हम ये कह सकते हैं कि एडजेसेंट एंगल जो होते हैं Parallelogram के वो सप्लीमेंट्री होते हैं। तो लिखेंगे क्या हम, थर्ड प्रॉपर्टी क्या है, the adjacent angles are supplementary. Supplementary क्या मतलब क्या होता है कि इनका सम जो होता है वो 180 होता है। या फिर आप डायरेक्ट ये भी याद रख सकते हो कि the adjacent angles का सम जो होता है वो 180 डिग्री के बराबर होता है। यहाँ पे एडजेसेंट एंगल क्या है, ए और बी। तो हम लिख सकते हैं कि angle A plus angle B जो होंगे वो किसके बराबर होंगे, 180 के बराबर। सिमिलरली हम ये भी कह सकते हैं कि बी और सी ये भी तो एडजेसेंट एंगल है, ये भी दोनों साथ साथ वाले एंगल हैं, तो इन दोनों का सम भी जो है वो 180 हो सकता है। तो हम कह सकते हैं angle B plus angle C जो होगा वो भी 180 के बराबर होगा। सिमिलर हम ये भी कह सकते हैं कि सी और डी, क्योंकि ये भी तो एडजेसेंट एंगल है, ये भी दोनों साथ साथ वाले हैं, तो इनको भी हम कह सकते हैं कि ये भी सप्लीमेंट्री है, इन दोनों का सम भी जो है वो 180 के बराबर होगा। तो हमारा थर्ड क्या हो जाएगा, angle C plus angle D, ये भी क्या होंगे, ये भी 180 डिग्री के बराबर होंगे। और भी हम कुछ कह सकते हैं, हम कह सकते हैं ये वाले भी तो कम सब एडजेसेंट एंगल है, ए और डी भी साथ साथ में है, तो इन दोनों का सम भी जो है वो 180 हो सकता है। Angle A plus angle D जो है वो 180 डिग्री के बराबर होगा। तो इन चारों में से जो है वो कोई भी ट्रू हो सकता है। ये दोनों एंगल्स का सम भी 180 होता है, इन दोनों एंगल्स का सम भी 180 होता है, इन दोनों एंगल का सम भी 180 होता है और इन दोनों एंगल्स का सम भी जो है वो 180 होता है। तो ये होगी तीन प्रॉपर्टीज। इसकी एक और प्रॉपर्टी हम डिस्कस करेंगे, फिर इसके साथ रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करने की कोशिश करेंगे। तो एक और प्रॉपर्टी ये है कि जो Parallelogram के डायगोनल्स होते हैं, अगर मैं यहाँ पे Parallelogram ड्रॉ करूं एक, तो जो इसके डायगोनल्स होंगे, डायगोनल्स क्या होता है, डायगोनल होते हैं हमारे अपोजिट पॉइंट को मिलाने वाली लाइन। जैसे ए और सी जो है वो अपोजिट पॉइंट्स हैं, इनको जो लाइन मिलाएंगी उस लाइन को हम बोलेंगे कि वो इसका डायगोनल होगा। सिमिलर जो बी और डी को आपस में मिलाएगी वो इसका डायगोनल होगा। तो ये दो डायगोनल होंगे इसके। प्रॉपर्टी ये कहती है कि जो Parallelogram के डायगोनल्स होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। बाइसेक्ट का मतलब होता है आधा आधा कर देना, मीन्स कि वो एक दूसरे को आधा आधा डिवाइड कर देते हैं, आधे आधे में डिवाइड करेंगे, मतलब कि ए ओ जो होगा, इतना वाला पार्ट जो होगा वो ओ और सी के बराबर होगा, क्योंकि इसको आधा आधा काट दिया। मेरे पास पहले एक पूरी लाइन थी, इसको मैंने आधा काट दिया, आधा काटने के बाद ये और ये दोनों आपस में बराबर हो जाएंगे। तो फोर्थ प्रॉपर्टी यही है, the diagonals of parallelogram bisect each other। तो ये हमारी फोर्थ प्रॉपर्टी है। इसके अकॉर्डिंग हम क्या लिख सकते हैं, इसके अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं AO किसके इक्वल होगा, OC के, क्योंकि ये पूरा डायगोनल था, इसको यहां से आधा आधा काट दिया तो AO is equal to हो गया OC के, and DO is equal to हो जाएगा OB के। तो ये प्रॉपर्टीज हैं डायगोनल्स की, चार प्रॉपर्टीज आपको अच्छे से याद करनी है। एक बार मैं आपको रिपीट कर रहा हूं कि आमने सामने की साइड्स पैरेलल एंड इक्वल, आमने सामने के या फिर कह लो कि opposite angles are equal, adjacent angles are supplementary, दोनों को ऐड करेंगे तो सम जो है वो 180 डिग्री आएगा।
और diagonals of a parallelogram are bisect each other. दोनों डायगोनल्स जो है वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करेंगे, उनको आधा आधा जो है वो डिवाइड करेंगे। अब इन पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करेंगे और इन्हीं प्रॉपर्टीज को यूज करेंगे, देखेंगे कि इन प्रॉपर्टीज को हमें इस्तेमाल कैसे करना है और कैसे हम इन प्रॉपर्टीज की हेल्प से किसी भी सम को जो है वो आसानी से सोल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले का एग्जाम्पल लेते हैं हम। हमारे पास एक Parallelogram है ABCD। हमें जो है वो AB की वैल्यू जो है वो 4 सेंटीमीटर दी है और BC की वैल्यू जो है वो 3 सेंटीमीटर दी है। हमें AD और DC जो है वो फाइंड आउट करना है। तो इजी है, हम प्रॉपर्टी यूज करेंगे। We know opposite sides of parallelogram are equal. हमें पता है कि जो उसकी अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं और हम उसी प्रॉपर्टी को यूज करने जा रहे हैं। उस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग कौन कौन से साइड्स इक्वल होनी चाहिए, उसके अकॉर्डिंग हमारी AB जो है वो DC के इक्वल होनी चाहिए। AB जो है वो इक्वल टू किसके होगी, DC के होगी। अब AB की वैल्यू हमें कितनी गिवन है, AB की वैल्यू तो हमें 4 गिवन है, लेकिन DC हमें पता नहीं है। अब DC is equal to कितना हो गया, 4 सेंटीमीटर, तो DC की वैल्यू आ गई हमारे पास 4 सेंटीमीटर। सिमिलरली AD जो है वो BC के बराबर भी होगा, AD equal to होगा BC के, क्योंकि ये भी प्रॉपर्टी है कि आमने सामने की साइड से इक्वल होती है, तो AD जो है वो BC के बराबर हो जाएगा। AD BC की वैल्यू हमें कितनी है, 3 सेंटीमीटर, तो AD कितना आ गया, AD भी आ गया 3 सेंटीमीटर। तो हमने पहली प्रॉपर्टी को यूज किया और उससे हमने जो है वो AD और जो DC थी उसकी वैल्यू जो है वो आसानी से फाइंड आउट करी। अगर आपको ये चार प्रॉपर्टीज अच्छे से याद हैं और आप इसको समझ जाओ कि इसको कैसे यूज करना है, तो आप किसी भी क्वेश्चन को चुटकियों में सोल्व कर सकते हो। किसी भी क्वेश्चन को सोल्व करना इस बात पे डिपेंड करता है कि आपको उसकी प्रॉपर्टीज के बारे में अच्छे से नॉलेज है या नहीं, आप उन प्रॉपर्टीज को अच्छे से इस्तेमाल कर पा रहे हो या नहीं। अगर आपकी अच्छी कमांड है अपनी प्रॉपर्टीज पे, तो आप किसी भी तरह के क्वेश्चन को आसानी से जो है वो सोल्व कर सकते हो। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं, इसको थोड़ा सा डिफिकल्ट बनाने की कोशिश करते हैं।
तो अब हमने हमारे पास x और y की टर्म्स में जो है वो लिए ताकि हम इक्वेशंस बना सकें और इसको थोड़ा डिफिकल्ट बना सकें क्वेश्चन को। लगानी हमें फिर से वही प्रॉपर्टी है, लगाएंगे फिर भी, क्योंकि हमें क्या फाइंड आउट करनी है, हमें साइड्स फाइंड आउट करनी है। तो हम फिर से सेम प्रॉपर्टी यूज करेंगे कि we know that the opposite sides of a parallelogram are equal. तो अपोजिट साइड्स कौन सी हो जाएंगी, अपोजिट साइड हमारे पास PS equal to किसकी हो जाएगी, QR के। PS जो है वो इक्वल टू हो जाएगी QR की। अब PS की वैल्यू कितनी है, PS की वैल्यू है 4x plus 2 और QR की वैल्यू कितनी है 22। अब ये प्लस 2 यहाँ प्लस हो रहा है तो इधर आके ये माइनस हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास 22 minus 2 is equal to यहाँ पे 4x रह गया। 4x is equal to 22 में से 2 माइनस कर देंगे तो हमारे पास 20 आ जाएगा। ये 4 यहाँ मल्टीप्लाई तो उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, 20 divided by 4 which means की 5। तो x की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, 5। अब हम दूसरी साइड ले लेते हैं, ये तो हमने ये वाली दो साइडें ली थी, अब ये वाली भी तो आपस में इक्वल होंगी ना, तो अब हम ले लेते हैं सिमिलरली हमारा PQ is equal to होगा SR के, PQ is equal to होगा SR के। तो PQ की वैल्यू कितनी है, PQ की वैल्यू हमारे पास है 3x plus 1 और SR की वैल्यू कितनी है, सॉरी एक मिस्टेक हुई है मेरे से, मिस्टेक ये हुई है कि मैंने दोनों जगह पे x x लिए, तो यहाँ पे y लेता हूं मैं ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। तो यहाँ पे y लिया है, 3y plus 1 is equal to हो गया हमारे पास 22। यहाँ पे ये प्लस हो रहा है तो उधर जाके ये माइनस हो जाएगा, ये हो गया 22 minus 1 is equal to 3y। 3y is equal to 22 में से 1 माइनस करेंगे 21 आ जाएगा। ये 3 यहाँ मल्टीप्लाई तो उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, 21 डिवाइडेड बाय 3, तो y की वैल्यू आ गई 7, तो y हमारे पास 7 आ गया। आपने देखा कि हमने वही प्रॉपर्टी यूज की, कोई और प्रॉपर्टी नहीं यूज की, सिर्फ उसी प्रॉपर्टी को यूज करके हमने देखो इतना देखने में जो डिफिकल्ट लग रहा था उसको आसानी से सोल्व कर लिया। तो मेन बात बस यही है कि आपको थोड़ी प्रॉपर्टी आनी चाहिए और थोड़ी बहुत बेसिक मैथ की नॉलेज होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे हमने इक्वेशंस को सोल्व किया कि यहाँ ये प्लस था उधर जाके माइनस, ये यहाँ मल्टीप्लाई उधर जाके डिवाइड, ये सब बेसिक चीज अगर आपके क्लियर्स हैं तो आप ये आसानी से कर सकते थे क्वेश्चन। तो इसका एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, आप उसको खुद से ट्राई कीजिएगा। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो अभी तक तो आप इस क्वेश्चन को खुद से ट्राई करने की कोशिश कीजिएगा और इसका आंसर मुझे कमेंट में लिखना कि इसका आंसर आपका कितना है। तो यहाँ पे भी आपको फाइंड एक्स एंड वाई करना है, find x and y, x and y की वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। तो ज़रूर खुद से ट्राई कीजिएगा, जब तक आप खुद से ट्राई नहीं करोगे तब तक आपको कभी मैथ नहीं आएगा। तो आप इसको खुद से ध्यान से सोल्व करने की कोशिश करना। सिमिलर ऐसे ही होगा जैसे यहाँ पे हमने किया, सेम प्रॉपर्टी यूज होगी। तो खुद से इस क्वेश्चन को करने की कोशिश करना और इसका आंसर जो है वो कमेंट में बताना कि आपका कितना आया। तो इस क्वेश्चन के साथ मैं आपको छोड़ रहा हूँ, आगे हम कल कंटिन्यू करेंगे इसके साथ। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye, take care.